कि राजकर्मी का दर्जा दिया जाए और बेहतर योग्य शिक्षक आए, उससे हम लोग सहमत हैं, लेकिन उसमें जो टर्म एंड कंडीशंस मेंशन किए हुए हैं उस पर घोर आपत्ति है। बाकी जो अभ्यर्थी वो नई बहाली के देंगे, हम नई बहाली में क्यों परीक्षा देंगे?
हाँ, नई बहाली के लिए देंगे।
यूपीएससी करके आते हैं, डीएम बनते हैं या कुछ आईएएस बनते हैं, अगर वह दस साल सर्विस में रहें और दस साल बाद उनको फिर उसी तरह का Exam में बैठाया जाए तो तो ज़रूरी नहीं है कि वो क्वालिफाई कर जाएंगे।
चलो Exam दो फिर से,
आप Exam लेना चाहते हैं डिपार्टमेंटल Exam लीजिए। किसी भी नौकरी में जाने के लिए, प्रमोशन के लिए, प्रोन्नति के लिए आप डिपार्टमेंटल Exam का
हर चीज़ का फिर पूरे भारत में हर चीज़ के लिए एक क्राइटेरिया बना दीजिए। मुख्यमंत्री बनने के लिए भी एक एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, नेता संसद सब सबके लिए भी एक टे, टेस्ट हो।
सब सब परीक्षा देगा तब।
टीईटी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट दे करके आए हैं, इन्हें सर्टिफिकेट दिखाओ नौकरी पाओ नहीं आए हैं।
हाँ, ऐसे ही नहीं, पैसा देके नहीं,
ज़्यादातर ध्यान हमारा तेजस्वी जी पर है, चुनावी वादों को पूरा करें। जो लिखित घोषणा पत्र में लिख के दिए थे कि सभी नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी समान कौन समान वेतन देंगे, वो दे दीजिए।
वो करिए तो करिए। नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप LiveCities देख रहे हैं। देखिए हमारे साथ एक दो तीन चार चार सरकारी शिक्षक हैं। आप बताइए, लगातार अभ्यर्थियों से हम सवाल करते रह गए कि बताइए कि चार साल बर्बाद हो गया, ये हो गया, वो हो गया। आपको भी नए नियम आप भी जानते हैं, शिक्षा नियमावली जो ही है, आपको भी परीक्षा देना होगा। कितने साल से पढ़ा रहे हैं पहले यही बता दीजिए।
मैं करीब दस सालों से, जुलाई में दस साल पूरा हो जाएगा, दस सालों से, दस साल से पढ़ा रहा हूँ।
हाँ, दस साल से पढ़ा रहे हैं, तो परीक्षा दीजिएगा।
देखिए, बात है कि परीक्षा किस चीज़ की देनी है, नई बहाली की या विभागीय परीक्षा प्रमोशन की।
हम्म हम्म
अगर विभागीय परीक्षा प्रमोशन की होगी तो हम देंगे, देंगे, बिल्कुल देंगे।
तो आप दीजिएगा कि प्रमोशन।
चाहे हमें समान काम समान वेतन का मांग जो है उसको पूरा करने के लिए कहा जाए या राजकर्मी का कहा जाए, और कहे कि विभागीय परीक्षा जो हम लोग सेवा में उनके लिए अलग परीक्षा होगी, विभागीय परीक्षा जैसे अन्य विभागों में होती है। तो
हाँ, बाकी जो अभ्यर्थी हैं वो देंगे जो।
जी, बाकी जो अभ्यर्थी वो नई बहाली के देंगे, हम नई बहाली में क्यों परीक्षा देंगे?
हाँ हाँ, नई बहाली के लिए देंगे, आप नहीं दीजिएगा।
हम तो शिक्षक हैं, हम विभागीय परीक्षा देंगे प्रमोशन की, उसके लिए हम तैयार हैं,
हाँ, कि परीक्षा दें तो थोड़ा फायदा हो कि प्रमोशन हो, वहीं अटके रहेंगे तो परीक्षा नहीं देंगे।
बिल्कुल नहीं देंगे। क्यों, क्या देना परीक्षा? राजकर्मी का दर्जा दीजिएगा, समान काम समान वेतन दीजिएगा, तो जो शिक्षक कार्यरत है उनकी आप एक विभागीय परीक्षा लीजिए। जैसे अरे जाति पूछने जा रहे हैं, पशुगणना करने जा रहे हैं, सब काम कर ही रहे हैं, बाढ़ राहत भी कर रहे हैं, और कोविड में जा कर के ट्रेन पर भी ड्यूटी कर रहे हैं।
जाति तो पूछने जा रहे होंगे ना, सब काम कर रहे हैं। तो ये बताइए कि नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव जो भी ये डिसीजन लिए हैं उससे आप सहमत हैं कि नहीं सहमत?
देखिए, जो उनका मूल स्वभाव है, जो मूल भाव है इस नियमावली का कि राजकर्मी का दर्जा दिया जाए और बेहतर योग्य शिक्षक आए, उससे हम लोग सहमत हैं, लेकिन उसमें जो टर्म एंड कंडीशंस मेंशन किए हुए हैं उस पर घोर आपत्ति है। आपत्ति एक क्लॉज पर है जिसमें यह कहा गया है कि जो पूर्व से नियोजित शिक्षक हैं वो भी नई बहाली में शामिल परीक्षा देंगे।
ये भी आप, आप, आप अगर इतना जान रहे हो तो ये भी आप सुने होंगे, बहुत सारे लोग जब हम वीडियो डालते हैं सारे लोग यही बोलते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं सरकारी स्कूल में जो कुछ नहीं जानते हैं, जिनको अंग्रेजी तक नहीं आता है और वो बैठे रहते हैं, तो वो तो उनके लिए तो कुछ हाँ
देखिए, मैं क्या कह रहा हूँ कि विभागीय परीक्षा के लिए तैयार हैं, हम कहाँ भाग रहे परीक्षा से?
नहीं भागेंगे, काबिल समझते हैं अपने आप को।
नहीं भागेंगे। विभाग, अरे बिल्कुल या काबिल है। और हम लोग तो सभी के सभी टीईटी परीक्षा 2011 में दिए थे, 26 लाख अभ्यर्थी बैठे थे, जिसमें करीब मात्र चौरानवे हजार वन टू फाइव में पास किए थे।
हाँ हाँ, तो आपको तो दस साल का एक्सपीरियंस है, तो जो नए अभ्यर्थी आएंगे उनको लॉस हो जाएगा।
इसी बात को तो हम समझाना चाह रहे हैं। नई बहाली में हम बैठेंगे, हम पास कर गए तो सीट किसका खाएंगे? हम अपने छोटे भाइयों का सीट खाएंगे। दूसरी बात यह कि हम जो 10 साल का सेवा इधर किए, उसका वेतन संरक्षण होता है, इतने दिन का हमारा वेतन वृद्धि हुआ, वो सब कहाँ जाएगा? हम नई बा मैं तो अपने गृह जिले मुंगेर में पोस्टेड हूँ, और तो वो सब का लॉस हो जाएगा ना हमें।
कहाँ पोस्टेड हैं आप अभी? हाँ, लॉस हो जाएगा। आप पर हम आते हैं आखिरी में। आप बताइए कि कहाँ पोस्टेड हैं आप?
मैं जहानाबाद में पोस्टेड हूँ।
तो Exam देने से डर रहे हैं या दे देंगे?
Exam देकर ही तो हम लोग आए हैं, हम लोग टीईटी टीचर हैं और टीईटी टीचर में आप
हाँ, ये भी सुनेंगे कि जो लोग पैसा दे के ये बना है टीचर उसका तो क्या होगा वो आप जान ही रहे हैं।
अरे पैसा दे के बना होगा उनके बारे में तो मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन हम लोग टीईटी का Exam आपको मालूम होगा कि लाखों लाख लोग बैठे थे और उसमें मात्र कितना परसेंट आया था sir result?
हाँ, आप मेहनत से बने। हम्म हम्म
Zero point four four percent, sorry, पाँच चार परसेंट।
चार परसेंट रिजल्ट आया था, उसमें हम लोग सेलेक्ट हुए थे।
काबिल थे तो बने।
हाँ, अब एक बात मेरा एक बात
तो ये बताइए कि नई niyamawali से सहमत है नहीं सहमत है?
सहमत नहीं है। देखिए मैं एक बात आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, अगर कोई यूपीएससी करके आते हैं, डीएम बनते हैं या कुछ आईएएस बनते हैं, अगर वह दस साल सर्विस में रहें और दस साल बाद उनको फिर उसी तरह का Exam में बैठाया जाए तो तो ज़रूरी नहीं है कि वो क्वालिफाई कर जाएंगे।
बोलेगा चलो Exam दो फिर से। हाँ,
दूसरा चीज़, अगर एक पुलिस वाला का बहाली होता है, सत्रह अठारह ये सॉरी इक्कीस साल, अठारह अठारह से इक्कीस साल, बीस साल, तीस का, का लड़का लोग जाते हैं, वो लड़का का दौड़ होता है, बहुत फराटेदार दौड़ेगा, और जब नौकरी उसका लग जाए, दस साल बाद उसको फ्रेश लोगों के साथ फिर दौड़ाएगा, क्या उनका रनिंग का स्पीड, उसका उनका स्टेमिना क्या वैसा ही रहेगा?
पूरा तेज दौड़ा, मतलब दस साल सेवा किए फिर हमको पीछे छोड़ रहे हैं, यही कहना चाह रहे हैं।
हाँ, और दूसरा विभाग में जाइए, रेलवे वेलवे में क्या होता है, प्रमोशन के लिए Exam लेता है, लेकिन वो विभाग लेता है, कोई आयोग नहीं लेता है, और उसका पैटर्न, हाँ ये सरकार का मंशा क्या है जो साफ नहीं है।
यहाँ तो आयोग परीक्षा ले रहा है।
सरकार का मंशा जो है कोई साफ नहीं है।
नाराज है। नीतीश नीतीश कुमार को कुछ बोलना नहीं चाहेंगे? नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को
नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जी से बोलना चाहते हैं, यानी तेजस्वी यादव जी से खासकर, उन्होंने कहा था कि हाँ, वो जब विपक्ष में थे तो वो बोल रहे थे कि हम आएंगे तो सभी शिक्षकों को हम एक एक ही पहले कलम से हम राज्यकर्मी का दर्जा दे देंगे, उनको वो इज्जत वो प्रतिष्ठा दिलाएंगे।
खासकर
लेकिन सत्ता में आने के बाद हमें नहीं लगता वो ऐसा कुछ कर रहे हैं।
आवाज उठाए कि नहीं कभी
आवाज़ उठ रहा है, लगातार उठ रहा है।
तेजस्वी यादव की तरफ से?
तेजस्वी यादव, हम लोग तो पॉलिटिकल किसी के साथ नहीं देते हैं, लेकिन
वो आवाज उठा रहे हैं या नहीं उठा रहे हैं, सवाल ये है।
तेजस्वी यादव कहाँ सब, अब तेजस्वी यादव ही तो बनाए हैं ये वाला नियम, उन्हीं के शिक्षा मंत्री है।
हाँ, चलिए, परीक्षा दीजिएगा तो फेल कर जाइएगा इसका डर है कि पास कर जाइएगा इसका खुशी क्या है, मामला क्या है?
ना बिल्कुल डर किस बात का रहेगा, हम लोग शिक्षक हैं, शिक्षण कार्य शुरू से करते आ रहे हैं और आठ साल से नौकरी में हैं।
कितने साल से सेवा कर रहे हैं? आठ साल से बच्चों को पढ़ा रहे हैं।
हाँ, आठ साल से नौकरी में है और हम हमें मिडिल स्कूल में रहते हुए हाई स्कूल में प्रतिनियुक्त किया गया स्नातक शिक्षक।
Exam दीजिएगा तो मालूम है ना कि आगे कौन बैठेगा आपके अभ्यर्थी जो चार साल से लाठी खा रहे हैं, जो हक के लिए लड़ रहे हैं।
हाँ, यही तो यही यही जी बिल्कुल। अभी मतलब कि जो इन सर्विस है और जो अप्लीकेंट है वो एक साथ में उनको बैठाया जाएगा तो ज़रूरी है। ठीक है, मान लिए कि अगर हम पास कर जाते हैं तो हम तो उनका सीट खा जाएंगे। जो एक नया रिक्रूट आ गया, हाँ रिक्रूट रिक्रूट करेंगे हम अगर,
पास करके तो सीट खा गए, ये पक्का है, ये पक्का है कि पास करके तो सीट खा गए।
हम पहले से नौकरी कर रहे हैं तो हम भी तैयारी करेंगे, तो जो नए बच्चे आ रहे हैं हाँ,
नौकरी बचाने के लिए तो आप तैयारी करिएगा नहीं। अगर लास्ट मोमेंट पे हुआ कि भैया परीक्षा देना है, देना है, देना है, तो तैयारी तो करेंगे, तैयारी करिएगा कि नहीं?
देना ही होगा। देखिए मजबूरी की स्थिति में तो देना ही होगा, बिल्कुल हाँ, बिल्कुल हाँ।
हाँ ना, तैयारी करें, तैयारी करेंगे कि नहीं?
तैयारी करेंगे, लेकिन ये सोचिए कि हमारी नौकरी है और हम एक, एक नियोजित शिक्षक के पद पे हम काम कर रहे हैं, हमारी नौकरी सिक्योर है, हम हटने नहीं जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन राज्य कर्मी का दर्जा के लिए बोल रहा है परीक्षा लेने, तो जब हम आए बैठेंगे तो हम तो कुछ मेहनत करेंगे, तो हम मेहनत करेंगे तो
मेहनत करेंगे, मेहनत तो करेंगे। आप कितने साल
फ्लेम में आएंगे।
वो, वो जो न, मैं तकरीबन नौ सालों से पढ़ा रहा हूँ।
से मेहनत कर रहे हैं? नौ साल, आठ साल, दस साल। आप बताइए, आप कितने साल से मेहनत कर रहे हैं?
हम भी 2014 में ज्वाइन किए हैं फरवरी में, तो मेरा भी आठ से नौ साल हो गया है।
Exam देने से डरते हैं या होता है कि जब पढ़ा रहे हैं तो Exam क्यों दें?
नहीं नहीं, Exam देने से कोई किसी तरह का कोई झिझक नहीं है।
होता है ना, लोग बोलते हैं, देखिए जितने भी बच्चे निकलते हैं या फिर जितने भी लोग हैं, ज़्यादातर लोग क्या बोलते हैं, आप लोग भी सुनिए कि ज़्यादातर लोग क्या बोलते हैं कि सरकारी टीचर जो हैं वो ठीक है, आप बहुत तेज़ हैं, लेकिन सवाल जवाब यही होता है हमेशा कि सरकारी टीचर जो है वो नहीं पढ़ाते हैं,
हाँ। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग अपना पढ़ाने के अलावा भी हम लोग अपना भी तैयारी करते हैं, अपना खुद भी पढ़ते हैं।
खुद भी पढ़ते हैं।
हाँ, खुद भी अभी भी
परीक्षा देने देने के लिए अगर बोला जाएगा तो पास करिएगा कि फेल?
बिल्कुल पास करेंगे, बिल्कुल पास करेंगे।
क्योंकि फेल करिएगा तो फिर वही स्कूल में जाइएगा, लेकिन क्या कहलाइएगा?
हाँ, फेलियर
फेलियर, फेलियर, हाँ।
फेल भी कहलाइएगा।
फेलियर फेलियर, हाँ बिल्कुल, ये चीज़ वही तो करेंगे, नियम के अनुकूल नहीं होना, नियम के विपरीत नहीं होना चाहिए।
इससे डर है या नहीं? हाँ,
हम आ, हम आठ साल नौ साल से जॉब कर रहे हैं, फिर आप दोबारा हमको कहिएगा कि किसी आयोग से परीक्षा लिया जाए। अभी तक इतिहास में ऐसा नहीं हुआ कि आपको नौकरी लग गई और नौकरी के बाद किसी बीपीएससी या यूपीएससी आयोग से Exam लिया जाए, ये आज तक नहीं हुआ है। आप Exam लेना चाहते हैं, डिपार्टमेंटल Exam लीजिए। किसी भी नौकरी में जाने के लिए, प्रमोशन के लिए, प्रोन्नति के लिए आप डिपार्टमेंटल Exam का ये होता है।
देने का मन कर रहा है कि नहीं? अगर मान लीजिए पूछा जाए, विरोध होगा, विरोध होगा,
नहीं नहीं, हम अंद, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल विरोध होगा, ऐसा थोड़ी होता है। आप हर चीज़ का फिर पूरे भारत में हर चीज़ के लिए एक क्राइटेरिया बना दीजिए। मुख्यमंत्री बनने के लिए भी एक एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, नेता संसद सब सबके लिए भी एक टे, टेस्ट हो, बिल्कुल होना चाहिए।
सब सब परीक्षा देगा तभी बनेगा।
और परीक्षा की बात करते हैं भाई साहब, मास्टर अगर टैलेंटेड नहीं होता तो ये जाति जनगणना जो भी कराया जा रहा है ना, सुनिए एक बात हम बता रहे हैं, मेरा दो मिनट सुन लीजिए।
वो समझ में कैसे आता? बिल्कुल,
आप एक घर का नक्शा बनाने जाइए, एक इंजीनियर आपसे कितना लेगा? तीस हज़ार चालीस हज़ार सिर्फ एक नक्शा का। और यही शिक्षक लोग को गांव-गांव भेज दिया जा रहा है मोहल्ला में, और पूरा मोहल्ला का वो नक्शा बना रहा था, हम तो इंजीनियर हो गए। हाँ, इसके बाद सॉफ्टवेयर पर, पर हम लोग काम कर रहे हैं, तो हम लोग तो सब, हाँ सारा काम तो हम लोग ले रहे
मतलब अनपढ़ तो है नहीं, अनपढ़ तो है नहीं।
अरे हम तो
दस साल सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस आप ही को है।
हाँ,
दस साल का अनुभव है और टीईटी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट दे करके आए हैं, इन्हें सर्टिफिकेट दिखा नौकरी पाओ नहीं आए हैं।
हाँ हाँ, ऐसे ही नहीं, पैसा दे के नहीं, पैसा दे के नहीं,
उस समय 25 लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए परीक्षा में और मात्र 4% के लगभग 4% से कम रिजल्ट हुआ, उसमें हम चुन करके आए। तो तेज तो हैं, तेज थे तब तो हम इस टीईटी परीक्षा क्वालिफाई किए।
तेज तो है। मांग क्या है नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव महागठबंधन की सरकार से शिक्षकों की जो पढ़ा रहे हैं अभी?
देखिए मांग यही है, हमारी ज़्यादातर ध्यान हमारा तेजस्वी जी पर है, चुनावी वादों को पूरा करें।
हाँ,
जो लिखित घोषणा पत्र में लिख के दिए थे कि सभी नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी समान कौन समान वेतन देंगे, वो दे दीजिए।
वो करिए तो करिए करिए। आप बताइए कि क्या मांग है आपका?
मेरा मांग यही है कि जो भी कार्यरत शिक्षक हैं पहले से, उन सभी को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए। आप जैसे बोल रहे हैं सर्टिफिकेट दिखाओ नौकरी पाओ, तो जो लोग बड़े भाई लोग हम लोग को वो जो लिए हैं तो ये उनका दोष नहीं है। अगर हम भी उस उम्र में होते तो हम भी वहीं वैसे ही झुकते हैं।
वैसे ही
आपने क्यों सर्टिफिकेट वाला नौकरी निकाला? आप निकाले तब ना वो लोग आया है।
बिल्कुल, आप बताइए मांग क्या आपका?
बिल्कुल, हमारी मांग वही है कि जो इन सर्विस में है, अभी ऑलरेडी नियोजित टीचर हैं, उनको आप अपना जो चुनाव के समय में वादा किए थे कि हम उनको नियमित कर देंगे।
चुनाव में जो वादा किया वो पूरा करिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
आप बताइए आपका मांग क्या है?
वही पुराने शिक्षकों की तरह हम हम लोग को भी इज्जत और प्रतिष्ठा चाहिए, जो भी उनको जो सुविधा मिलती है वो सुविधा हम लोग को भी मिलना चाहिए, क्योंकि उस क्राइटेरिया को हम लोग पूरा करते हैं, जहाँ तक उससे ज़्यादा ही हम लोग फुलफिल करके आए हैं।
देखिए सरकारी हाँ Exam देने के खिलाफ है या नहीं? प्रदर्शन विरोध होगा कि नहीं होगा?
नहीं ना, मेरा वही कहना है कि Exam देने के लिए हम डर नहीं रहे हैं, लेकिन आप डिपार्टमेंटल Exam के नाम से कोई Exam लीजिए।
बात इज्जत किया जाती है कि दस साल काम किए तो अब Exam क्यों?
हाँ, अब Exam किस अब
देखिए, विरोध हो रहा है, अब विरोध हो रहा है, लगातार हो रहा है। अभी अगर आपको मालूम हो तो कोविड के बाद से आप देखिए, सबसे पहले बोर्ड का Exam कहाँ होता है? Bihar में। Bihar में रिजल्ट कितना होता है? अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट। तो क्या शिक्षक नहीं पढ़ा रहे हैं तो अपने आप पास हो जा रहे हैं?
इतना तेज है।
हाँ, हाँ, शिक्षक नहीं पढ़ा रहे हैं तो अस्सी पचास अस्सी परसेंट इंटर में, पचासी
हाँ, Exam देने के खिलाफ हैं, विरोध करेंगे कि नहीं करेंगे?
बिल्कुल करेंगे।
विरोध करेंगे कि नहीं करेंगे?
वर्तमान जो आयोग का बात किया गया है उस परीक्षा का हम सरासर विरोध कर रहे हैं। विभिन्न जिलों में पुतला दहन और नियमावली को जला करके विरोध दर्शाया जा रहा है।
चलिए देखिए, जितने भी सरकारी टीचर थे साफ कर रहे हैं कि विरोध होगा नई नियमावली का। और क्या कह रहे हैं, देखिए Exam देने से डरते नहीं हैं क्योंकि दस साल से पढ़ा रहे हैं, आठ साल से पढ़ा रहे हैं, नौ साल से पढ़ा रहे हैं, दस साल, नौ साल, आठ साल, नौ साल, नौ आठ दस यही है।
नौ सौ।
और साफ कह रहे हैं कि देखिए Exam से डर नहीं रहे हैं, बस इज्जत की बात आ जाती है कि दस साल से पढ़ा रहे हैं और उसके बाद मुझे फिर Exam देना है क्या, तो वही वाला Exam. अगर कुछ अलग होता, कुछ प्रमोशन वाला Exam होता तो ज़रूर देते, बिजोड़ देते ताकि प्रमोशन मिल जाता, हर चीज़ हो जाता। देखिए सरकारी टीचर थे यहाँ पे और साफ कह दिए हैं कि हर काम अगर अच्छे से करते हैं तो हमें भी हक है विरोध करने का। क्या कुछ कहते थे नई नियमावली को लेके, वो आपने सुन लिया। तो बस LiveCities के साथ बने, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook को लाइक करें। धन्यवाद।